भाई साहब ऐसा होता है कई लोग झूठ बोल देते हैं कि पचास रुपये अंडे का रेट मिल रहा है, इसमें थोड़ा आप इस बारे में बताओ, सच्चाई है या नहीं है इस बात में?
ये भाई साहब बिल्कुल सच्चाई है। आप आपकी बात भी करा सकता हूँ, मेरे पास बंदे ले जाते हैं, जैसे कि छोटे बच्चों को जुकाम हो जाए, नामुनिया हो जाए, उसके लिए भी ले जाते हैं, बुजुर्ग के भी लिए ले जाते हैं।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, जो आपने मुर्गे पाल रखी, इधर आ जाओ थोड़ा। जैसे आपने ये एरिया दे रखा है, ये लगभग कितनी हाइट होगी इसकी जो ये आपने ग्रीन नेट सा लगा रखा है इसकी?
इसकी भाई साहब पाँच फुट हाइट होगी।
तो इसके ऊपर से जाती नहीं है देसी मुर्गियाँ तो जंप लगा देती।
नहीं नहीं भाई साहब जाती नहीं है, एक दो चली भी जाती हैं, वो वापस आ जाती हैं भाई साहब, जाती नहीं है।
अच्छा, क्यों इसकी?
No.
ये तेरह मुर्गियों पर एक मुर्गा काफ़ी रहता है भाई साहब।
तेरह मुर्गियों पे एक मुर्गा।
हाँ काफ़ी रहता है भाई साहब।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका poultry pan info में। और दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही बेहतरीन Integrated Farming Model दिखाऊंगा, जिसके अंदर इन्होंने मुर्गियाँ पाल रखी हैं, देसी मुर्गियाँ, साथ में जो डॉग हैं, फीमेल डॉग हैं वो पाल रखी हैं, और साथ में इन्होंने खरगोश भी पाल रखे हैं। ये एक इंटीग्रेटेड मॉडल क्या होता है, इसके अंदर अलग अलग जो पशु वगैरह जो हम रख के और इससे मुनाफा लेते हैं। तो कैसे ये जो भाई है इससे मुनाफा ले रहा है, मैं आपको इस वीडियो के अंदर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा, और कैसे ऐसी छोटी सी जगह से आप एक अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, वो भी इस भाई से हम पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेंगे। साथ में दोस्तों आपको बता दूं, जो आपको स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, ये मेरा एक व्हाट्सअप ग्रुप है जिसके अंदर बहुत सारे poultry फार्मर भाई जुड़े हुए हैं, तो आप भी इसका हिस्सा बन सकते हैं। आपको क्या करना है, आपके स्टेट का नाम और अपने खुद का नाम लिख के मेरे को व्हाट्सअप पे मैसेज कर देना है, ताकि मैं आपको व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करवा सकूँ, जिससे आपको मार्केटिंग करने में मदद मिलेगी। साथ में जो poultry में बीमारी आती है वो भी आपको एक दूसरे फार्मर से सीखने के लिए मिलेगी, तो इसलिए आप याद से ये व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर ले। बाकी चलिए जो आज की वीडियो उसको यहाँ पे हम कवर करते हैं। तो नमस्कार भाई, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। थोड़ा अपने बारे में और अपनी इस फार्म की लोकेशन के बारे में बताएं, जहाँ पे आपने देसी मुर्गी फार्म कर रखा है, साथ में आपने जो डॉग फार्म भी कर रखा है, और साथ में आपने खरगोश भी पाल रखे हैं।
नमस्कार भाई साहब। भाई लोकेशन अपनी गांव देवावास, डिस्ट्रिक्ट भिवानी, तहसील तोशाम।
तहसील तोशाम। आपका नाम और बता दो भाई साहब।
नाम है भाई साहब रामवीर।
रामवीर आपका नाम है। अच्छा, आपने ये डॉग फार्म भी कर रखा है, मुर्गियाँ भी पाल रखी है और खरगोश भी पाल रखी है, मतलब कि, कि कोई शौक है या फिर मतलब आप कोई बिजनेस है, थोड़ा इस बारे में बताओ एक बार।
शौक भी है भाई साहब, बिजनेस भी है, दोनों चीज़ एक साथ हो जाते हैं।
अच्छा, आपके भाई चेहरे की खुशी से ये पता लग रहा है कि मतलब इसमें आपको आमदनी हो रही है, क्योंकि आप मेरे को बता रहे थे कि भाई दो डॉग से भी मैं आराम से महीने के तीस चालीस हज़ार रुपये कमा लेता हूँ।
हाँ कमा लेता हूँ भाई साहब।
ठीक है। अच्छा ये बताओ, आपने जो ये मुर्गियाँ भी पाल रखी है, हमारा जो चैनल है मेनली वो मुर्गी पालन पे है, लेकिन क्या है कि आप मुर्गियाँ भी पाल रखी है, डॉग भी पाल रखे हैं, खरगोश भी पाल रखे हैं, एक टाइप से Integrated Farming कर रहे हो आप।
हम्म हम्म।
Integrated farming होता है जिसके अंदर अलग अलग जो मॉडल करके और उनसे हम मुनाफा कमाते हैं। तो भाई आपने ये बताओ, जो हम फोकस करेंगे मुर्गी पे, आपने ये मुर्गियाँ कितने टाइम से पाल रखी है, इस बारे में बताओ थोड़ा।
भाई साहब मेरे को हो गए दो ढाई साल हो गए भाई साहब मुर्गी पालन।
अच्छा, दो ढाई साल हो गए। अच्छा, मुर्गियाँ क्या विचार है कि भाई मुर्गी आपको मुर्गी पालन करना चाहिए?
ये भाई साहब सर्दियों में इनके अंडे सेल कर देता हूँ और गर्मियों में चिक्स निकाल लेता हूँ और बाद में सेल कर देता हूँ।
अच्छा, चिक्स भी सेल कर रहे हो और साथ में आप अंडे भी सेल करते हो सर्दियों में।
हाँ, सर्दियों में अंडे सेल कर देता हूँ भाई साहब।
चलो एक बार तो आपका फार्म देखते हैं और चलते चलते आपसे जानकारी भी लेंगे। एक बार फार्म दिखाओ अपना।
आ जाओ भाई साहब।
तो ये भाई का देखो फार्म है, ये देखो यहाँ पे लिख भी रखा है इन्होंने। ये देखो डॉग कैनल है, अचार देवास, कुत्तों से सावधान, काटने पर कोई जवाबदारी नहीं होगी। ये देख लो भाई, ये इनका फार्म है। तो भाई एक बार फार्म ये बंद कर दो, चलो मैं ही कर देता हूँ ये गेट बंद आपका। तो भाई ये इन्होंने ऐसे इस तरीके से free range farm बना रखा है। Free range farm क्या होता है भाई, आपको थोड़ा नॉलेज है इस बारे में?
भाई यहाँ जैसे कि जानवर खुला रहे तो भाई साहब एक्टिव रहता है।
हाँ,
बंधन में भाई साहब वो ग्रोथ नहीं होती बच्चों की, मुर्गी फार्मों की या डॉग हो चाहे कोई कुछ भी चीज़ हो, बंधन तो बंधन होता है भाई साहब, इसीलिए खुले में बना रखा है।
ग्रोथ नहीं होती। हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, तो इसको Free Range farm कहते हैं। Free Range के अंदर क्या है कि जो मुर्गियाँ है वो एकदम फ्री में, फ्री का जो एरिया होता है उसके अंदर घूमती है आराम से, उन पर कोई पाबंदी नहीं होती।
हाँ भाई। हाँ।
अच्छा, जो आपने इधर आ जाओ एक बार आप, आपने जो ये मुर्गियाँ पाल रखी है, जो मेरे मेरे को ये जो मुर्गा दिख रहा है इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को, क्योंकि बहुत सारे फार्मों पे गया हूँ तो थोड़ी सी नॉलेज है इस बारे में। तो आपने ये मुर्गा कहाँ से लिया था और मतलब क्या रेट में लिया था, ये बताओ थोड़ा।
ये भाई साहब मैंने एक यार बास के पास लिया था, मैंने ये दो हज़ार रुपये का मुर्गा।
अच्छा,
ये तेरह मुर्गियों पर एक मुर्गा काफ़ी रहता है भाई साहब।
तेरह मुर्गियों पे एक मुर्गा।
हाँ, काफ़ी रहता है भाई साहब।
अच्छा, कई लोग पाँच पे बोलते हैं, कई लोग दस पे बोलते हैं।
भाई साहब जैसे कि तेरह मुर्गियों में दो मुर्गे होते हैं ना भाई साहब, तो वे आपस में लड़ते हैं, ब्रीडिंग नहीं करते, आपस में लड़ते ही रहते हैं, वे मुर्गियों को भूल जाते हैं भाई साहब।
हम्म, हाँ हाँ, ब्रीडिंग नहीं करते। अच्छा अच्छा, वो एक दूसरे से लड़ाई करते रहते हैं तो ब्रीडिंग नहीं कर पाते अच्छे से।
हाँ हाँ।
अच्छा, तो तेरह जो मुर्गियाँ हैं उन पे एक मुर्गा रखना चाहिए।
एक मुर्गा भाई साहब बचता रहता है।
अच्छा अच्छा, आप जो ये देसी मुर्गी पालन कर रहे हो इसमें कैसी क्या प्रॉफिट लेते हैं? मतलब जैसे आपने बताया कि सर्दियों में आप अंडे बेच देते हो, गर्मियों में चिक्स बेच देते हो, तो सर्दियों में अंडे का क्या रेट लेते हो आप देसी मुर्गी?
भाई साहब सर्दियों में अंडे का रेट है, एक अंडे का पचास रुपये लेते हैं भाई साहब।
अच्छा, पचास रुपये काफ़ी अच्छा रेट मिल जाता है अंडे का।
हाँ अच्छा।
तो क्या होलसेल में भी आप ये रेट बेचते हो, मतलब किसी को इकट्ठे अंडे बेचने हो तो तो भी है?
ना भाई साहब परमानेंट यही रेट चलता है।
अच्छा, पचास रुपये का।
मेरे इधर ही जैसे कि आसपास में ही बिक जाते हैं अंडे।
अच्छा, आसपास में बिक जाते हैं।
हाँ बिक जाते हैं भाई साहब।
भाई साहब ऐसा होता है कई लोग झूठ बोल देते हैं कि पचास रुपये अंडे का रेट मिल रहा है, इसमें थोड़ा आप इस बारे में बताओ, सच्चाई है या नहीं है इस बात में?
ये भाई साहब बिल्कुल सच्चाई है, आप आपकी बात भी करा सकता हूँ, मेरे पास बंदे ले जाते हैं, जैसे कि छोटे बच्चों को जुकाम हो जाए, नामुनिया हो जाए, उसके लिए भी ले जाते हैं, बुजुर्ग के भी लिए ले जाते हैं।
अच्छा अच्छा, मतलब कि पचास रुपये में बिक रहा आपका अंडा।
हाँ बिक रहा है भाई साहब, सर्दियों की बात कर रहा हूँ मैं, गर्मियों में मैं सेल नहीं करता भाई साहब, बच्चे निकलवाता हूँ मुर्गियों से।
अच्छा, हम आपके बच्चे भी देख रहा हूँ यहाँ पे, बच्चे निकलवा रखे हैं आपने छोटे छोटे।
हाँ निकलवा रखे हैं भाई साहब।
तो आप मेरे को बता रहे थे कि ये बच्चे भी काफ़ी अच्छा रेट बेच रहे हो आप, मतलब जोड़ा कितने रुपए का बेचते हो?
हाँ जोड़ा भाई साहब पाँच सौ रुपये का बेच देता हूँ मैं, महीने डेढ़ महीने के बच्चे।
दो अच्छा, यानी कि ढाई सौ रुपये के मतलब एक महीने का बच्चा आप बेच रहे हो तो का
हाँ हाँ हाँ। और जो भाई बच्चे वाली मुर्गी लेना चाहता है तो दस बच्चे दे देंगे, एक मुर्गी दे देंगे दो हज़ार रुपये में भाई साहब।
दो हज़ार रुपये में।
हाँ इकट्ठे दस बच्चे मुर्गी के साथ।
अच्छा, जैसे आपने ये रेट बताया चिक्स का कि मतलब कि ये ढाई सौ रुपये का आपका एक महीने का बच्चा जा रहा है, तो काफ़ी अच्छा रेट मिल रहा है आपको।
हाँ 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 भाई साहब।
लोग इतने महंगा खरीद लेते हैं इतने बच्चों को?
भाई साहब ये पशुओं के लिए ले लेते हैं, जैसे कि चिचड़ शोरी नहीं हुई, मक्खी नहीं हुई, घर पर बाड़े में छोड़ देते हैं पशुओं में।
हाँ हाँ। अच्छा, पशु में जो नीचे चीचड़ वगैरह हो जाते हैं, अच्छा, उसमें काम आ जाते हैं, तो लोग ले जाते हैं इस रेट में।
हाँ उसमें काम आते हैं भाई साहब। हाँ ले जाते हैं भाई साहब।
अच्छा, वैसे केजी के हिसाब से कोई खाने के लिए लोग लेके जाते हैं, वो क्या रेट देते हैं इसका?
भाई साहब खाने के लिए सेल नहीं करता भाई साहब मैं।
अच्छा, खाने के लिए सेल नहीं करते।
हाँ
अच्छा, क्यों भाई?
नहीं ऐसे नहीं करता भाई साहब।
अच्छा, जो पालने के लिए लेके जाता है उसको दे देते हो।
हाँ पालने के लिए ले जाता ना, उसी को देता हूँ भाई साहब।
अच्छा अच्छा, आप इसके अंडे अपने खुद के लिए भी यूज़ करते हो या फिर अपने डॉग्स के लिए यूज़ करते हो अंडे?
डॉग के पप्पी के लिए यूज करता हूँ भाई साहब, वो भी सर्दियों में एक दो अंडा ना, ज़्यादातर तो मैं रोटी खिलाता हूँ डॉग को।
अच्छा अच्छा, जो आपने मुर्गे पाल रखी, इधर आ जाओ थोड़ा। जैसे आपने ये एरिया दे रखा है, ये लगभग कितनी हाइट होगी इसकी जो ये आपने ग्रीन नेट सा लगा रखा है इसकी?
इसकी भाई साहब पाँच फुट हाइट होगी।
तो इसके ऊपर से जाती नहीं है देसी मुर्गियाँ, तो जंप लगा देती।
नहीं नहीं भाई साहब जाती नहीं है, एक दो चली भी जाती हैं वो वापस आ जाती हैं भाई साहब, जाती नहीं है।
अच्छा, क्यों इसकी? हाँ, क्योंकि देसी मुर्गियाँ अपना एरिया एक वो कर लेती है, फिक्स कर लेती हैं।
हाँ
अच्छा,
एरिया भाई साहब ये भीड़ की जगह नहीं है, खुली जगह है भाई साहब।
हाँ हाँ, यहाँ पे घूम लेती है दिन के अंदर।
हाँ हाँ घूम लेते हैं भाई साहब।
अच्छा, जैसे आपकी है हाइट है, साथ में आपने ये खेत में बना रखा है फार्म आपका, तो
हाँ खेत में बना रखा है भाई साहब, दो सौ फुट का एरिया है ये।
अच्छा, दो सौ फुट है ये टोटल।
हाँ दो सौ दो सौ फुट भाई साहब।
अच्छा, तो ये जैसे आपने ये मतलब एक खेत में आपका एरिया, तो इससे कुत्ते बिल्ली वगैरह यहाँ पे अटैक वगैरह नहीं करते?
हाँ भाई साहब। नहीं नहीं भाई साहब बिल्ली वगैरह नहीं आती, नहीं कुत्ते आते हैं भाई साहब, क्योंकि मेरे पास भी गार्ड डॉग पाल रखे हैं मैंने तीन।
हाँ, इन्होंने डॉग भी पाल रखी है यहाँ पे।
साथ साथ मुर्गियों का भी बिजनेस हो जाता है भाई साहब, और इनके भी बच्चे भेज देता हूँ मैं, फीमेल डॉग के।
अच्छा, तो भाई के एक बार डॉग भी देखेंगे। और भाई ने ये चीज़ अच्छी बताई कि जो poultry farming के अंदर ये डॉग की बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखो, इन्होंने ऐसे डॉग बांध रखे हैं, तो ये अपने मुर्गों को नहीं खाते ये?
नहीं नहीं भाई साहब बिल्कुल नहीं खाते।
अच्छा अच्छा, चलो एक बार भाई के ना जो डॉग्स हैं वो भी देखते हैं। अभी इनके पास में एक फीमेल ने बच्चे दे रखे हैं, वो भी देख लेते हैं एक बार। अगर किसी भाई को गार्ड पर्पस के लिए चाहिए, ये कौन सी नस्ल है पहले थोड़ा ये बताओ मेरे को, ये जो आप इतने सारे बच्चे और।
ये ये भाई साहब बुल्ली की नस्ल है, इंडियन बुली।
अच्छा अच्छा, एक बार अंदर चल के दिखाओ थोड़ा सा। ये अग्रेसिव तो नहीं है मतलब काट वाट ले?
नहीं नहीं भाई साहब नहीं, बिल्कुल नहीं।
अच्छा, तो कोई भाई अगर इस वीडियो को देख रहा है और इंटरेस्टेड है तो इनसे खरीद सकता है। मैं नंबर भाई के डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा और भाई का एड्रेस स्टार्टिंग में बता दिया है।
ये खरगोश के बच्चे।
ये खरगोश के भी बच्चे हैं इनके पास में, अगर कोई भाई शौकिया।